दोस्तों आज हम आपको बैंडरा में बसे बहुत सारे फिल्म एक्टरों के घर दिखाने वाले हैं जिसमें की राजंदर कुमार, जितेंदर, अमजद खान, धलिप कुमार, संजिदत, एश्वरे राय, करन जोहर, रविना टंडन, संजीव कुमार, अमजद खान, शारुखान रेखा, जान इब्राहिम, टाइगर श्राव, प्रेम चोपड़ा जैसे दिगश कलाकारों के घर दिखाने वाले हैं, यह हम आपको लेकर महभूब स्टूडियो से निकल चुके हैं दोस्तों, यहां पर जब से दोस्तों बैंडरा में शूटिंग का सिलसिला शुरू हुआ, यह महभूब स्टूडियो बहुत ही पुराना है, मुगल आजम जैसी फिल्मों का निर्मान यहां पर किया गया है, और अब हम आपको सबसे पहले जो हैं आपके कलाकार, उनके यहां पर लिए चलते हैं, जी हां दोस्तों, जेकी श्राव को आप जानते होंगे, और उनके ब दोस्तों, इन सीडियों को देखा होगा, यह स्टियर्स, और जेस्ट बिल्कुल राइट साइड में आपको नीचे चलना है, सबसे पहले, और थोड़ा आगे चलने के पश्चाद, जी हां दोस्तों, इसके पश्चाद कौन से कलाकार का घर आता है, यह हम आपको सबसे पहल करते हैं, और यह बिल्डिंग को आप यह देख लीजिए, सामने दिख रही है, दोस्तों, इसे वास्टू पैंडरा के नाम से इस बिल्डिंग को जाना जाता है, यह देख लीजिए, और जी हां दोस्तों, यहां पर टाइगर श्राफ, चेकी श्राफ रहते हैं, यहां पर स बश्चात हम आपको दिगजों के दिगज के यहां पर लेकर जाएंगे जैसा कि हमने बताया आपको तो दोस्तों आपको जेकी श्राफ के घर से टाइगर श्राफ के घर से सीधे ही सीधे चलते चले जाना है और हम आपको बाश्या खान पठान के यहां पर लेकर जाएंगे सल और शारुख खान मन्नत खरीदने से पहले किस जगा रहा करते थे उन सारी जगाओं को आज हम इस वीडियो में दोस्तो दिखाने वाले है और ये हम आपको बातों बातों में लेकर पहुँच चुके हैं जी हाँ दोस्तो जिन्हें की शारुख खान कहा जाता है जी हाँ दोस्तो बाश्या खान जी हाँ दोस्तो ये उनका घर मन्नत को हम आपको दिखा रहे हैं ये आप देख लीजे दोस्तो नहोंने अपनी नेम प्लेट जो है मन्नत की बिल्कुल डाइमन टाइप में उसको बनवाकर लोगों के लिए लगा दी गई है ताकि वो लोग जो भी लोग आते हैं यहां पर अच्छे से सेलफीज ले सके दोस्तो और यहां की खुबसूरती आप यह देख सकते हैं मन्नत के सामने से ही यह शॉट लिया गया यह पूरा बैंड स्टैंड इस जगह को जाना जाता है यहां पर आने के लिए आप बैंडरा वेस्ट से दोस्तो बस के माध्यम से भी आप आ सकते हैं और आटो रिक्षा के माध्यम से अगर आप आते हैं तो 20 रुपर शेरिंग लेता है बैंडरा वेस्ट स्टेशन के खरीब से दोस्तो यहां पर आप आ सकते हैं और इसी के आगे बैंडरा वरली है दोस्तों यह चलिए अब हम आपको यहां से आगे लिए चलते हैं और यहां की खुबसूरती बैंड स्टेंड की आप लोग देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही खुबसूरत जगा है यह और यहीं पर राइट साइड में जो है सल्मान खान इन्ही सड़कों पर साइकल चलाते हुए नजर आते हैं और बीच में ही पड़ता है रेखा जी और जॉन इबराहिम का घर चलिए पहले उस जगा को दिखाते हैं उस लोकेशन को हम आपको दिखाते हैं उसके पश्चात आपको दिगजो के घर भी आपको दिखाएंगे शारुक खान का घर तो आपने देख लिया और ये जेट प्लेइन दोस्तों यहां पर है यह फाइटर प्लेइन को आप यह देख लिजिए यहां पर आपको रुकना है और क्रॉस करके आपको अपोजिट साइड में जाना है रेखा जी का घर अगर आप देखना चाहते हैं तो चलिए हम आपको लिए चलते हैं आगे और लिए चलते हैं आपको जान इब्राइम और रेखा जी का घर दिखाने के लिए यह सामने आप यह देख सकते हैं जी यहां दोस्तों बसेरा यहीं पर रेखा जी जो है रहती हैं दोस्तों बसेरा में और इसी के जस्ट साइड म ही दोस्तो यह जान इब्राहिम का घर है दोस्तो यह सेवंथ फ्लोर पर यहां पर रहते हैं यह पीछे वाली बिल्डिंग आप यह देख सकते हैं जान इब्राहिम बहुत ही अच्छे और सच्छे और वेजिटेरियन इंसान है दोस्तो बहुत ही अच्छे इंसान तो चलिए अ तब हम सलमान खान और शारुक खान के घर के बीच में ही रेखा और जॉन इब्राहिम का घर है दोस्तों और दोस्तों इसके पश्चाद दोस्तों हम आपको लेकर आ चुके हैं आप सब के भाईजान सब के चाहने वाले जीहां दोस्तों सलमान खान का घर आप सभी लोग जानते ही हैं लेकिन आज के इस वीडियो में आपने जो कभी नहीं देखे होंगे उन चेहरों को भी हम आपको दिखाने वाले हैं यह स्लमान खान का घर गैलेक्सी अपार्ट्मन बेंटरा वेस्ट मैं यहां पर आने के लिए दोस्तों करहिए आपको आना पड़ेगा और मात्र बीस रुपे शेरिंग आटो वाला यहां पर लेता है और यह पूरा गैलेक्सी, आपार्ट्मेंट आप देख सकते हैं neuSTEब का कभी साइकल से चले जाते हैं और चलिए हम बताते हैं आपको महभूब स्टूडियो यह हम राउन लेकर दोस्तों पूरा आपको लेकर आए हैं और यह जो चुरहा आ रहा है यहां से राइट जैसे ही जाएंगे तो सीधा महभूब स्टूडियो पहुंच जाते हैं और इसके हम आपको इनके प्रोड़क्शन हाउस का जो आफिस है वो हम आपको दिखाते हैं चलिए आपको जल्दी से जल्दी थोड़ा लिये चलते हैं और आपको सोयल खान और सलमान खान का प्रोड़क्शन हाउस दिखाते हैं जहां पर की ये कास्टिंग किया करते हैं दोस्तों और यह हम आपको लेकर आ चुके हैं चर्च के करीब में ही यह सोयल खान प्रोडक्शन हाउस का एड्रेस यहां पर लिखा हुआ है और यह इनका आफिस है सोयल खान का और यह आप यह देख सकते हैं दोस्तों यह कोरियल रिलीफ कोरियल रीफ 55 यह पोस्टर भी यहां पर लगा अनोंने सोयल खान सल्मान खान प्रोडक्शन का दोस्तों और यहां पर आकर आप अपनी किसमत को आजमा सकते हैं यहां पर आप आकर औरिशन दे सकते हैं और इसके पच्चाथ हम आपको चलिए थोड़ा बैंडरा की गलियों में घुमते हुए आपको ऐसी शांदार और जा अंदार जगा लिये चलते हैं दोस्तों जहां पर आप सचिन टेंडूलकर को तो आप जानते ही होंगे यहां पर यह लेफ्ट में मस्जिद है बेंडरा में जोगस पार्क के करीब में उनका घर है और हम आपको लेकर आ चुके हैं दोस्तों सचिन टेंडूलकर जी हां कौन नहीं जानता है दोस्तों और ये उनका घर है ये आप ये देख सकते हैं 19 A फेरी क्रोस रोड ये यहां का एडरेस है और ये पूरा सचिन टेंडूलकर सहाब का घर आप ये देख सकते हैं दोस्तों कहते हैं ना जो इनसान मेहनत करता है तो उपर वाला भी उसका ख्याल र इस्तित है जोगस पार्क के पीछे की साइड मस्जिद आप किसी से भी पूछेंगे मस्जिद के उपोजिट साइड में ही थोड़ा सा आगे चलने के पश्चाथ ये आप सचिन टेंडूलकर के घर दोस्तों आप पहुंच सकते हैं तो चलिए अब आपको आगे लिए चलते तो मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट उन्हें कहा जाता है और अब हम आपको ये पूरा कार्टर रोड आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत और हम आपको लेकर जा रहे हैं आमिर खान के घर पर और ये हम आपको लेकर पहुंच चुके हैं मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट जी हां दोस्तों आमिर खान का घर ये आप ये देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही यहां पर उन्होंने दो फ्लेट जो हैं खरीदे हैं पूरा का पूरा फ्लोर दो फ्लोर खरीदे हुए हैं दोस्तों पूरे और बहुत ही महंगे घर हैं यहां पर और यह साइड में ही दोस्तो जो आप यह बिल्डिंग देख रहे हैं एक और अमिर खान के घर के साइड में ही एक और यह बिल्डिंग यह नजर आ रही है दोस्तो यह एश्वरे राय की बिल्डिंग है दोस्तो एश्वरे राय की ममी यहां पर रहती है और उनकी खुद की बिल्डिंग है यह इश्वरे राय बच्चन की और यहां से अब हम आपको आगे लिए चलते हैं और उस जगह पर आपको ले कर जाएंगे दोस्तों जहां पर कि शारुख खान मन्नत खरीदने से पहले मुंबई में आकर आपको जहां पर शारुख खान मन्नत खरीदने से पहले रहा करते थे तो हम फटा फट आपको लेकर पहुंच चुके हैं और आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए यह हम आपको ऐसी जगह पर आज लेकर आए हैं आपने किसी भी वीडियो में नहीं देखा होगा दोस्तों एसी एसी जानकारियां और यह आप यह देख सकते हैं दोस्तों यह यहां पर यहां यह बिल्डिंग को आप यह देख रहे हैं दोस्तों और यह जो बिल्डिंग है इसे अम्रित बिल्ड़िंग के नाम से जाना है और यह नहीं पर विताई है कार्टर रोड़ की पूरी खुबसूरती आप यह देख सकते हैं ये जगह जो है जोगस पार्क से पास ही में है तो चलिए आपको फटा फट यहां से जोगस पार्क लिए चलते हैं और और वहां पहुंचकर आपको बताते हैं कि जोगस पार्क के पास में कौन कौन से कलाकार रहते हैं दोस्तों और तो चलिए फटाफट चलता है ये पूरा कार्टर रोड का खुबसूरत और मनोहर द्रश्य आप लोग देख सकते हैं सब फिल्म स्टार्स ही यहां पर रहते हैं ज्यादातर और बहुत ही खुबसूरत वातावरन दोस्तों आप ये देख सकते हैं